Hi students, today in this video I will tell you about the Saraswati Indus Civilization Class 10 History Chapter 1 notes. ये जो बुक है आपकी इंडिया एंड वर्ल्ड, तो उस बुक से जो है हम आपको चैप्टर 1 explain करने वाले हैं। और Haryana Board की किताब है ये आपकी, अभी जो रिसेंटली नई नई लॉन्च नहीं हुई है जो कि, तो फिर भी अभी जो है हुआ क्या है 2022 में ये वीडियो बना रहा हूँ, तो बाद में अगर कोई स्टूडेंट देख रहा है कोई दिक्कत की बात नहीं है भाई, आराम से देखो, अच्छे से आपको समझ में आएगा चैप्टर, बहुत प्यारा चैप्टर है। और उसके अलावा जो है अगर आप बाद में देख रहे हो, मैं, मैंने जो है ये तो आपको एज अ नोट्स टाइप में मैं आपको करा रहा हूँ ताकि आप जो है एग्जाम में अच्छा सा स्कोर कर पाओ, बढ़िया स्कोर, मतलब प्रिपरेशन आपकी पूरी हो जाएगी, बढ़िया आराम से नंबर पास हो जाओगे और बढ़िया नंबर आएंगे। मतलब एक आध नंबर तो यार 1 मार्क्स क्वेश्चन का तो क्या ही कर सकते हैं, बाकी जो भी मेजर जो क्वेश्चन है वो आप अटैम्प्ट कर पाओगे इसकी हेल्प से। क्योंकि देखो बुक्स तो आई नहीं है अभी 2022 की, जिस टाइम मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, अगर बुक्स आ जाती है तो उस टाइम पे मैं जो है आपको डिटेल वाली जो है एक्सप्लेनेशन दे दूंगा वहाँ पे। वैसे ये भी ऑलमोस्ट 99% इसमें आपको डिटेल मिल जाएगी उस चैप्टर की। ये मैंने हिंदी की जो किताबें आई हैं, इतिहास की जो किताबें हिंदी मीडियम में आई है, उनको ट्रांसलेट करा है इंग्लिश मीडियम में, और वो आपको यहाँ पर मैं आज प्रोवाइड कराने वाला हूँ, समझाने वाला हूँ। फिलहाल हम करेंगे आज चैप्टर 1, ठीक है ना। चैप्टर का नाम क्या है, Saraswati Indus Civilization. लेकिन उससे पहले काम की जानकारी दे देता हूँ जो कि आप ही के काम आएगी भाई। अब क्या ही बोले, बोर्ड वालों ने पोपट काट दिया है हमारा। देखो ये जो है ना आपको पूरा चैप्टर का जो है आपको ये सारा solution C C L chapter dot com official website पे मिल जाएगा। यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, लिटरली बहुत सारी चीज़ें आप ही के काम की मिलेंगी। Haryana Board का जो है वैसे तो एनसीईआरटी सॉल्यूशन देते हैं हम क्लास 1 से ट्वेल्थ तक, लेकिन जो है एनसीईआरटी सॉल्यूशन, क्योंकि हरियाणा में भी एनसीईआरटी चलती थी, अभी जो है हरियाणा में कुछ बुक्स जो चेंज हुई हैं उन बुक्स को भी हम यहाँ पे ऐड अप कर दिया है वेबसाइट के ऊपर। और Haryana Board के आपको क्वेश्चन पेपर पिछले सालों के और भी काफ़ी सारी चीज़ आपको मिल जाएंगी वेबसाइट पे, तो जरूर से विजिट करना। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वेबसाइट का लिंक नहीं दूंगा मैं वहाँ पे, वहाँ पे आपको दूंगा ये वाले पेज का लिंक, ठीक है। इस पेज पे जाओगे एक लिंक मिलेगा आपको Videos का, प्लेलिस्ट का, जहाँ पे आप सारी की सारी वीडियो मिल जाएंगी, और एक आपको लिंक मिलेगा जहाँ से आप सब कुछ रिटर्न में ऑब्टेन कर सकते हो, लिखा हुआ सब कुछ मिल जाएगा, पढ़ सकते हो, रिवाइज कर सकते हो, नोटबुक वगैरह में प्रिपेयर कर सकते हो। वैसे देखो स्कूल वालों को तो दिखानी नहीं है भाई नोटबुक की, हाँ मेरे नंबर जो है मेरे को क्वेश्चन आंसर स्कूल वालों ने लिखने के लिए दे दिया है या ये सीन है, तो ऐसा तो होने नहीं वाला, अब की बार तो होने नहीं वाला, बाद की बात अलग है। बट आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड कराऊंगा, क्योंकि भाई अब की बार जहाँ तक मेरे को लग रहा है इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो ज़्यादातर जो मैंने जो चैप्टर्स करा दिया हिंदी मीडियम में, तो उस हिसाब से मैंने नोटिस कराया है कि टेक्सचुअल क्वेश्चंस में से आने के चांसेस रहेंगे, क्योंकि ऑलमोस्ट पूरा चैप्टर हमारा टेक्सचुअल क्वेश्चंस में खत्म हो जाता है। बट चैप्टर समझना जरूरी है, उसके बिना हम टेक्सचुअल क्वेश्चंस को नहीं कर सकते, तो इसीलिए पहले हम चैप्टर समझेंगे फिर वो। तो ये जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा ये वाला पूरा पेज का, यहाँ पे आपको हर एक चैप्टर के नोट्स, मतलब समरी या एक्सप्लेनेशन कुछ भी कह लो भाई, ठीक है ना। क्विकली रिवीजन नहीं है बिल्कुल कि आप सोचो 4 पेज का, मतलब थोड़ा सा जो है आपको नोट्स मिलेंगे, बिल्कुल डिटेल वाले नोट्स मिलेंगे। और उसके अलावा जो है आपको textual question answer, important question exam के पॉइंट ऑफ व्यू से जो मेरे को लगते हैं, और साथ में एमसीक्यूज आपकी प्रैक्टिस के लिए, या 1 मार्क्स जो क्वेश्चन आ जाए अगर तो उनकी प्रैक्टिस के लिए, तो ये सारी चीज़ें मैं आपको प्रोवाइड कराने वाला हूँ। तो यार आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि आपको अगर ये वीडियो देखो, नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट चैप्टर में तभी कराऊंगा जब इस पर थोड़े से लाइक आ जाएंगे, मुझे भी मतलब अच्छा लगेगा कि हाँ आपको जो है ये बेनिफिट हो रहा है इस वीडियो से। अगर इस पर रिस्पॉन्स अच्छा नहीं आता तो भाई फिर हम अगला चैप्टर स्किप कर सकते हैं। अभी देख लो, तुम्हारी मर्जी है, तुम लाइक करोगे या नहीं करोगे। चलो अब शुरू करते हैं चैप्टर को। थोड़ी सी बकबक करनी ज़रूरी थी यार मेरे को, क्योंकि यार बताना पड़ेगा, वो चीज़ें आप ही के काम की है ना, तो मेरे को बताना पड़ता है, नहीं तो आप फिर फालतू फंड में टेंशन लिए रहते हो, ठीक है। चलो अब शुरू करते हैं इस चैप्टर को। India's first urban civilization arose in the fertile. वैसे एक चीज़ बता देता हूँ, चैप्टर तो शुरू कर रहे हैं, हमें मिलेगा क्या इस चैप्टर में, है ना, वो जानना जरूरी है। Saraswati Indus Civilization यानी कि सरस्वती सिंधु सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता सुना है ना, इंडस इंडस सिविलाइजेशन या इंडस सरस्वती सिविलाइजेशन आपने पढ़ा होगा। यहाँ पे थोड़ा नाम उल्टा सा कर रखा है, कोई बात नहीं। देखो दो रिवर्स थी, सरस्वती और इंडस। इन रिवर्स के बैंक्स के ऊपर यानी इन नदियों के किनारों के पास में जो है शहर बसाए गए थे, लाइक हड़प्पन सिविलाइजेशन यहाँ पे डेवलप हुई। तो उस सिविलाइजेशन के अंदर जो है शहर कैसे थे, सिटीज़ जो थी वो कैसे डेवलप करी गई थी, वहाँ पे लोग कैसे रहते थे, जो स्ट्रक्चर था पूरा जो लोगों का या फिर जो शहरों का वो कैसा था, क्या सीन था वहाँ पे, वो चीज़ें हमें मिलेंगी। क्या जो रिसोर्सेज थे उनके पास उस टाइम पे अवेलेबल थे, क्या टेक्नोलॉजी वो यूज़ करते थे, क्या खेती करते थे, बहुत सारी चीज़ें हैं इस चैप्टर के अंदर, मतलब डिटेल में। वैसे तो आपने पहले पढ़ी होंगी पहले वाली क्लास में, वही सेम सी बात है, ज़्यादा फर्क है नहीं भाई, ठीक है ना। तो वही चीज़ है इस चैप्टर में। तो चलो शुरू करते हैं, अब आपको आइडिया लग जाएगा ना मतलब क्या करना है हमको। India's first urban civilization arose in the fertile plains of Saraswati and Indus river, यानी कि जो फर्टाइल प्लेन्स है, यानी कि जो उपजाऊ भूमि है, जो खेती लायक भूमि थी, वहाँ पे जो है बैंक्स के ऊपर जो है ये अर्बन सिविलाइजेशन, यानी कि अर्बन होता है शहरी, बहुत ही बेहतरीन सिविलाइजेशन यहाँ पे डेवलप हुई और इसको हम कहते हैं Saraswati Indus Civilization, या फिर इसको हम इंडस सिविलाइजेशन के नाम से जानते हैं, या फिर हड़प्पन सिविलाइजेशन भी हम इसको कहते हैं। मतलब कुछ भी पूछ ले आपसे कि what is Harappan civilization, या फिर आपसे पूछे कि Saraswati Indus Civilization क्या है, what is Indus civilization, same सी बात है कि भाई fertile plains of Saraswati and Indus river पे जो लोग रह रहे थे, वहाँ पे जो कम्युनिटी अर्बन सिविलाइजेशन जो डेवलप हुई उसको हम कहते हैं Harappan civilization. Due to its location on the bank of Saraswati and Indus river. Reason क्या है, इसको हम क्यों कहते हैं, क्योंकि सरस्वती और इंडस रिवर के बैंक्स के ऊपर हुई थी, ठीक है ना। तो इसीलिए हम इसको हड़प्पन मतलब सरस्वती एक रिवर थी तो सरस्वती सिविलाइजेशन भी कहते हैं, इंडस पे हुई तो इंडस सिविलाइजेशन, ऐसे नाम रख रखा है बस सिंपल। लेकिन आज से कुछ सौ साल पहले, मतलब कि बहुत साल पहले यार, तो वो सिविलाइजेशन रह रही थी, आज से माना जाता है काफ़ी हज़ार साल पहले, ऑलमोस्ट एट थाउजेंड ईयर्स एगो ये सिविलाइजेशन यहाँ पे रह रही थी। लेकिन धीरे धीरे टाइम के साथ में ये बर्बाद हो गई, बर्बाद हो गई, गायब हो गई। और फिर एक दिन फर्स्ट इन 1921 एडी दयाराम सहनी।
excavated Harappan in Punjab province and 1922 AD Rakhal Das Banerjee excavated complete sites from Mohenjodaro in Sindh province. यानी कि सिंध प्रोविंस होता है, सिंध का प्रांत, जो सिंध का क्षेत्र था ना, वहां पे 1921 में जो है दयाराम साहनी नाम का एक बंदा है, उसने जो है हड़प्पा सिविलाइजेशन को पंजाब में ढूंढ निकाला। और उसके अगले ही साल एक और बंदा निकल के आता है 1922 के अंदर, जिसने राखल दास बनर्जी उसका नाम था, और उसने जो है मोहनजोदाड़ो, मतलब कि आपसे पूछे कि हु डिस्कवर्ड हड़प्पन सिविलाइजेशन, हड़प्पा को जो है, हड़प्पा जो सिटी थी वो किसने ढूंढी थी, वो ढूंढी थी दयाराम साहनी ने। ये नाम जो है याद रखने हैं, काम के हैं, ठीक है ना। तो कब ढूंढी थी, 1921 में। और उसके नेक्स्ट ईयर जो है 1922 में एक नई साइट मिली जिसको मोहनजोदाड़ो के नाम से हम जानते हैं। ये दोनों साइट बहुत पॉपुलर हुई क्योंकि ये जो है मेजर माना जाता है कि एज अ कैपिटल उनकी हुआ करती थी, जो पूरी सिविलाइजेशन थी, बहुत बड़े शहर थे ये। तो इसको किसने ढूंढा था, राखल दास बनर्जी ने, ठीक है। चलो ये पॉइंट, ये नाम याद रखना, एग्जाम में वन मार्क्स क्वेश्चन के हिसाब से आपसे दे, आपको प्रोवाइड करा सकते हैं, वो पूछ सकते हैं। और अभी जो है नेक्स्ट जो टॉपिक आ रहा है, पॉइंट आ रहा है, वो है expansion of Saraswati Indus civilization. Expansion क्या होता है, विस्तार, मतलब कि जो सिविलाइजेशन थी, अब जैसे हमारा हरियाणा है, ठीक है ना, हरियाणा से ही पढ़ रहे हैं यार सारे स्टूडेंट, तो हरियाणा का आपको पता है कि भाई कहाँ से कहाँ तक है, है ना, साउथ में कौन सा जो है लास्ट हमारा डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, वैसे नॉर्थ में कौन सा पड़ता है नहीं पता, वैसे तो कोई बात नहीं, फिर भी काम चला लो, ठीक है, समझ लो बस कि कहाँ से कहाँ तक है। जैसे इंडिया मान लो, उसका छोड़ो, इंडिया का मान लो ना, जम्मू कश्मीर और नीचे की साइड में जो है बिल्कुल लास्ट तक, तो वैसे ही जो है ये एक्सपेंशन होता है, ये जो सिविलाइजेशन थी उस टाइम पे वो कहाँ से कहाँ तक फैली हुई थी। दिस सिविलाइजेशन रेंज फ्रॉम अल्म, भाई अजीब सा नाम है, आलमगीरपुर, ठीक है ना, इसको आलमगीरपुर नहीं कहेंगे, आलमगीरपुर कहा जाता है। आलमगीरपुर जो कि वेस्टर्न यूपी में पड़ता है, इन द ईस्ट टू सुतका, सुतकागेंडोर, ये अजीब सा नाम है, जो कि हम, क्योंकि भाई हमारे देश में नहीं है ना ये, ये बलूचिस्तान में पड़ता है, अलग देश है ये, तो इसीलिए जो है काफ़ी बड़ी सिविलाइजेशन थी in the west and Manda, जो कि जम, मांडा जो है जम्मू में, और in the north and the Daimabad Maharashtra के अंदर साउथ में। देखो आप एक आइडिया लगा लो, आइडिया तो लगा सकते हो ना, ये नाम वाम तो पता नहीं याद रहेंगे नहीं रहेंगे, कोई बात नहीं, बट ये देखो जम्मू कश्मीर से लेके जो है, जम्मू से लेके जो है महाराष्ट्र तक, ये इतनी दूर तक की एक सिविलाइजेशन फैली हुई थी। मतलब कि यहाँ पे नीचे मैप भी दे रखा है समझने के लिए, सारी चीज़ आपको दे रखी है भाई, कोई टेंशन की बात नहीं है, भले ही मैप हिंदी में, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब ये जो है बता रहे हैं कि the area of this civilization is two lakh fifteen thousand square kilometre. ये देखो भाई कितनी बड़ी एरिया में ये सिविलाइजेशन फैली हुई थी, मतलब एक कह सकते हो जैसे पुराने टाइम में राजाओं की सल्तनत हुआ करती थी ना, वैसा सही सीन था इसका भी। In which 1600 kilometre from east to west and 1400 kilometre from north to south. ये समझ लो कि 1600 किलोमीटर ऐसे देखो ईस्ट टू वेस्ट होता है और नॉर्थ टू साउथ, ये जो है ईस्ट टू वेस्ट ये कितना था 1600 किलोमीटर का था ये पूरी जो अगर देखें हम इस सिविलाइजेशन को, और ऐसे में कितना था ये 1400 किलोमीटर। तो ये काफ़ी बड़े एरिया में ये जो है सिविलाइजेशन फैली हुई थी। नीचे अब अभी हम मैप देखेंगे और मैप से आपको आइडिया लगा सकते हो। ये था जो है ये हमारा इंडिया का नक्शा है, और ये जो है ना आप सोच रहे हो भाई इंडिया अजीब सा कैसे हो रहा है, ऐसा इंडिया कहाँ से आ गया। देखो ये जो है यहाँ से ऐसे सा टूट के जो है बाद में पाकिस्तान बन गया था, ठीक है, मतलब यहाँ से टूटा था वैसे तो, यहाँ कहीं से टूटा हुआ ये, यहाँ से ऐसा सा कुछ ये लो, ठीक है, ऐसा सा कुछ करके पाकिस्तान बना रखा है हमने। और जो ये पाकिस्तान है, कुछ एरिया जो है पाकिस्तान में चले गए, कुछ हमारे एरिया में आए, मतलब कि पाकिस्तान में ही पड़ता है ये हड़प्पा भी, यहाँ से ऐसे गया हुआ पाकिस्तान आई थिंक सो। तो ऐसा सा कुछ है। तो अभी जो है कुछ हिस्सा पहले भारत इकट्ठा हुआ करता था, पाकिस्तान बांग्लादेश सारा इकट्ठा हुआ करता था मामला। तो जो मेजर डिस्ट्रिक्ट थे जैसे कि मेहरगढ़, मोहनजोदाड़ो, गाव गवर गवरीवाल, हड़प्पा, बनावली, ये जो है कुछ एरिया उधर चले गए, कुछ हमारे ये जैसे कि राखीगढ़ी, मित्ताथल, बनावली, ये हरियाणा के अंदर पड़ते हैं, ठीक है। तो ये सीन था, काफ़ी बड़े एरिया में ये फैली हुई थी सिविलाइजेशन। बट हम जो है मेजरली सारे नाम याद नहीं रहेंगे, हमें सिर्फ किस, किसके नाम याद रखने, हड़प्पा का, मोहनजोदाड़ो का, और जो हरियाणा में राखीगढ़ी, बनावली, मित्ताथल, तो इनके नाम हमको याद होने चाहिए, पता होने चाहिए, ठीक है। वो तो आगे वैसे भी आपको वो याद करवा देंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब हमसे क्या बताया जा रहा है, main sites of this civilization. Main sites होती है मेन जगह, जो असली जो मुख्य जगह थी, बहुत सारी जगह मिली ऐसे तो अलग अलग, लेकिन जो मेन साइट्स थी वो हमको मिली are founded in Punjab, Haryana, Jammu and Kashmir, western Uttar Pradesh, northern Rajasthan, Gujarat and Balochistan, Sindh etcetera. मतलब इन एरियाज के अंदर हमको ये मिली थी। मतलब कि कह सकते हो आप छोटा सा जो एरिया जो मैप में देखने को मिला वो एरिया पंजाब, हरियाणा, जम्मू और यूपी का कुछ हिस्सा राजस्थान में, गुजरात में, तो वहाँ पे हमको देखने को मिली थी ये। इन विच राखीगढ़ी, बनावली जो कि हरियाणा में पड़ती है, ये याद रखनी है, हरियाणा में पड़ती है कौन सी, बनावली। मोहनजोदाड़ो जो कि इंडस जो है वहाँ पे इंडस रिवर के बैंक पे मिली थी। हड़प्पा जो है पंजाब में, धोलावीरा गुजरात के अंदर, ये काम की जगह थी, धोलावीरा बहुत फेमस जगह थी उस टाइम पे, तो ये याद रखने हैं नाम, मतलब आपको जो है ना इस ये नाम है ये, इनके साथ में ये या लोकेशन याद रखनी है कि ये कहाँ पे है, ठीक है ना। जैसे कि आपसे पूछेंगे बनावली कहाँ पे है, हरियाणा में, भाई बता दो, वन मार्क्स क्वेश्चन ऐसे पूछेंगे वो आपसे। या धोलावीरा कहाँ पे है, गुजरात में है। हड़प्पा कहाँ पे है, पंजाब में है, तो ऐसे आपसे पूछ सकते हैं। कालीबंगा राजस्थान में वर इंपॉर्टेंट सिटीज़, ये जो है मेन शहर थे, और भी बहुत सारे थे लेकिन हमको मेन मेन का पता है अभी के लिए, ठीक है। वैसे एक चीज़ मैंने देखी है यार, इस बुक को जब मैं करवा रहा था ना हिंदी मीडियम में, तो उस टाइम पे मेरे को एक चीज़ नोटिस करने को मिली, जो पहले के टाइम में जो हमने इंडस सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ा था ना, मतलब कि पहले जो एनसीईआरटी की बुक्स थी उससे कुछ ना कुछ जो है डिटेलिंग यहाँ पे ज़्यादा दे रखी है, मतलब एक्स्ट्रा नॉलेज हमको दे रखी है, जो मेजर जो रिसर्च रिसर्चेज हुई है ना जब बुक बनने के बाद में, मतलब ये बुक नहीं, पहले जो एनसीईआरटी की बनी थी, क्योंकि वो बहुत पुरानी बुक है एनसीईआरटी की, अगर आपको नहीं पता तो दो हज़ार चार के आसपास वो बुक बनी थी, और उसके बाद जो <clears throat> जो भी रिसर्च हुई, जो भी जो हमको नई डिस्कवरीज हुई, उनका नहीं पता था बिल्कुल भी। लेकिन अभी इसको हटा दिया, अभी ये बुक तो लेटेस्ट बनी है ना बिल्कुल, तो ये जो बुक है इसके अंदर हमको लेटेस्ट जो चीज़ें पता लगी उनके बारे में भी डिस्क्राइब कर रखा है कि हाँ ऐसा ऐसा भी मिला है। क्योंकि आप गूगल पे देखो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मतलब पहले मानते थे कि वो इसका इस्तेमाल नहीं करते थे इन चीज़ों का, बट धीरे धीरे ऐसा हुआ कि अभी हमें मिलती गई मिलती गई, तो अभी मानते हैं कि हाँ वो भी यूज़ करते थे, ठीक है। तो गूगल पे के भरोसे कुछ चीज़ें गलत सलत मत सोच लेना आप, क्योंकि गूगल के भाई टेक्नोलॉजी वही है, हम लोग ही लिखते हैं गूगल के ऊपर भी, कोई और नहीं लिखता कि गूगल अपने आप बैठ के लिख रहा है, ऐसा नहीं होता। जैसे ये वेबसाइट है एज आ हम कंटेंट प्रोवाइड करा रहे हैं, ऐसे बहुत सारे वेबसाइट्स होती है गूगल पे, तो वो प्रोवाइड कराती है। तो वो जो इन्फॉर्मेशन है टाइम टू टाइम अगर अपडेट होती है तो अलग बात है, ज़्यादातर नहीं करते, ठीक है। चलो अब देखते हैं chronology of Saraswati Indus civilization. Chronology होती है कार्यकाल, यानी कि कालक्रम, यानी कि उनका जो टाइम पीरियड था, ड्यूरेशन था, वो कहाँ से कहाँ कैसे चल रहा था, उसको हम बुलाते हैं क्रोनोलॉजी, ठीक है। This civilization started around 7500 to seventy, uh, sorry, 7000 BC on the bank of Saraswati river. यानी कि ये जो सिविलाइजेशन थी स्टार्ट हुई थी लगभग आज से साढ़े सात हज़ार साल पहले, 7500 से सात हज़ार जो सेवन थाउजेंड ईयर्स एगो, इतने टाइम पहले जो है ये सिविलाइजेशन स्टार्ट हुई थी। और ये जो बीसी है ये तो सबको पता होगा ना, बिफोर क्राइस्ट, यानी कि जो है अलग अलग टाइम होता है, जैसे एडी अलग होता है, बीसी अलग होता है। मतलब कि एक जो है ना अंग्रेजों ने चालू करा था ये जो बीसी है, उनका जो क्राइस्ट है, जो भगवान है, उसके जन्म से इतने साल पहले, मतलब आज से, आज से नहीं है ये कि आज से पचहत्तर सौ साल पहले की बात नहीं है, उससे भी कुछ साल पहले, मतलब कि जब क्राइस्ट था उससे सात हज़ार पाँच सौ साल पहले की बात है। यानी कि अभी के टाइम पे मान लो मोटी मोटी सी तुम आठ हज़ार साल पुराना, मतलब क्या ही फर्क पड़ता है ना। तो ये था, ठीक है। बीसी और एडी का ध्यान रखना आप, क्योंकि ज़्यादातर जो पुराना टाइम है ना, बहुत पुरानी चीज़ें हैं, वो सारी बीसी में मिलेंगी, तो वो टेंशन लेने की बात नहीं है। और जो नई रेस्ट लेटेस्ट जो वार्स हुई है और ये चीज़ें, वो हमको ज़्यादातर एडी में देखने को मिलती है और ये बीसी में मिलती है। तो कन्फ्यूज नहीं होना कहीं पे कि आप बीसी की जगह एडी लिख दो, गलत सलत हो जाएगा मामला। On the bank of Saraswati river, ये सरस्वती रिवर के जो है बैंक के ऊपर स्टार्ट हुई। In this civilization 3200 BC the characteristics of town planning. देखो टाउन प्लानिंग स्टार्ट हुई थी 3200। ऐसे होता है ना, मानते हैं हम कि बंदर से जो है इंसान बना है धीरे धीरे घूम फिर के, तो वही सीन हुआ होगा आई थिंक सो कि यहाँ पे शुरुआत में नहीं पता था इनको भाई क्या करना है क्या नहीं करना है, लेकिन बुद्धि बदल गई, समय बदल गया और 3200 बीसी एगो इन्होंने एक टाउन प्लानिंग के बारे में सोचा। इन्होंने लगा इनको भाई कि शहर बनाना पड़ेगा, शहर जरूरी है यार। The development of writing art, art भी बनाई इन्होंने, idioms and the method of measurement developed, और मेजरमेंट माप तोल के जो माध्यम थे वो भी इन्होंने बनाए थे।
तो उसके अलावा जो है बाय 1900 बीसी टाइम और बीतता गया और बीतता गया, 1900 में आ गए हम। The change of urban civilization started taking place in rural culture. Rural culture, rural होते हैं गांव में, मतलब कि पहले शहर बसे उसके बाद गांव भी बसने शुरू हो गए और टेक्नोलॉजी या फिर सिविलाइजेशन और भी ज़्यादा विकसित हो चली थी। लेकिन टाइम उनका बुरा चल पड़ा था क्योंकि विनाश की कगार पे आ चुके थे। This civilization collapsed before 1300 AD. और ये पूरी सभ्यता इतनी खतरनाक सभ्यता है, आपको आगे जाके पता लगेगा कितनी खतरनाक थी। मतलब आज आप एज आ ये मानते हो ना कि भाई लाइफ बहुत बढ़िया होने का मतलब क्या, सोसाइटी बहुत बढ़िया, जो डिज़ाइनिंग है वो बहुत बढ़िया होने से आपका मतलब क्या है ना, आप सोचते हो कि ये, ये चीज़ें हमको मिल जाए तो बढ़िया है। ये लोग उस टाइम पे से, उस टाइम पर आज से हज़ारों साल पहले वो चीज़ लेके बैठे थे, वो चीज़ उन्होंने प्लान कर रखी थी। लेकिन इतनी एडवांस सिविलाइजेशन हमारी कोलैप्स हो गई 1300 साल में, मतलब कि ख़त्म हो गई। उस टाइम के बाद ये सिविलाइजेशन का अता ना पता कुछ नहीं मिला, पता नहीं क्या हुआ गया इस सिविलाइजेशन को। अब हम बेसिकली कह सकते हैं from the point of view of chronology the Saraswati Indus civilization is divided into three phases. तीन फेज के अंदर हम उसको डिवाइड कर सकते हैं, तीन पीरियड्स के अंदर डिवाइड कर सकते हैं। First one is the early period, जो कि 4000 और 2600 बीसी जो है इससे पहले का टाइम पीरियड था, मतलब 7500 एगो बीसी एगो ये स्टार्ट हुई थी ना, तो उससे लेके और ये इस टाइम के आसपास तक का कुछ अंदाजन अंदाजन, ठीक है, या उससे पहले का। अर्बन पीरियड जो है 2600 से 1900 और लेट पीरियड हुआ था 1900 से 1300 तक का, और 1300 के बाद टन टन गोपाल बाय बाय और हम हो गए विलुप्त। अब पता नहीं कैसे विलुप्त हुआ, बहुत सारे लोग तुक्का मारते हैं भाई, तुक्का ही मार सकते हैं क्योंकि हम तो वहाँ पे बैठे नहीं थे, हमें टाइम मशीन चाहिए होगी वहाँ जाने के लिए, फिर पता लगेगा कि करना क्या था, है ना, कैसे विलुप्त हो गई ये। चलो आगे बढ़ते हैं। The city plan of Saraswati Indus civilization. City plan होता है नगर योजना, जो शहर बने थे उनकी प्लानिंग किस हिसाब से करी गई थी, क्योंकि हम पढ़ा है ना रिसेंटली कि उन्होंने कुछ 3200 साल के आसपास पहले जो है उन्होंने सिटी प्लानिंग के बारे में शुरू करा, तो वही सिटी प्लान कैसे किए गए थे, शहर कैसे बसाए गए थे, उसके बारे में हमको यहाँ पे जानने को मिलेगा। In the cities of this civilization, two mounds are usually found in the east and west direction. जो माउंट्स होते हैं, माउंट्स होते हैं टीले आपके, जैसे मतलब बोल सकते हो जमीन होती है ना, जमीन जैसे नॉर्मल होती है हमारी ऐसे, वो जो है उन लोगों ने क्या करा था, माउंट्स बना दिए थे, ऐसे टीले से बना दिए और वहां पे घर बनाते थे। अब उसका एडवांटेज भी होता होगा, जैसे बाढ़ आ जाती है तो पानी निकल जा भैया, कल्टी हो जा साइड से, रिवर के बैंक पे थे ना तो दिक्कत वो भी थी, तो रिवर में अगर ज़्यादा पानी बढ़ गया तो घर डूब जाएंगे, घरों में पानी। उन लोगों ने पूरा सोच रखा था भाई, हम सोचे ना सोचे, उन लोगों ने पूरा सोच रखा था, लेकिन है ना, तो उन्होंने टू माउंट्स मिले हमें ज़्यादातर डिस्ट्रिक्ट में, ज़्यादातर जो सिटीज़ थी ना इनकी उस सिविलाइजेशन में बहुत सारी का नाम हम पढ़ के आए थे पिछले मैप में, तो उसमें जो है दो माउंट्स हमको ज़्यादातर में देखने को मिले, एक था ईस्ट साइड में और एक था वेस्ट साइड में, मतलब कि एक इधर की साइड था यहाँ पे बना दिया एक, और एक यहाँ पे बड़ा सा यहाँ पे बना दिया। The housing area was situated on the east mound, जो घर होते थे वो इधर वाले हिस्से में होते थे, घर यहाँ पे बनते थे।
And the fort was situated on the west mound, और ये वेस्ट माउंट में किले बनाए जाते थे। ये लो बन गया हमारा किला, पता नहीं कैसा ये किला कैसा बना दिया मैंने। On the west mound common citizen, merchants, craftsman, artisans, works lived in the housing area of the city. यानी कि जो लोग काम करते थे, काम करने का मतलब है उनके बहुत सारे काम थे, या तो वो व्यापारी थे, जैसे कि बता रहे हैं ना सिटीजन थे, कॉमन सिटीजन जो आम जनता थी, जो मर्चेंट व्यापारी लोग थे, क्राफ्ट्समैन जो शिल्पकार थे, जो कलाएं और जो चीज़ें बनाते थे अलग अलग, आर्टिशियंस थे, आर्ट वगैरह का काम करते थे, कारीगर जिनको बुलाते हैं, एंड वर्कर्स। और जो वर्कर्स थे यानी कि जो काम करने वाले मजदूर थे, वो सारे लोग जो है सिटीज़ के ईस्टर्न साइड में रहते थे। ईस्टर्न साइड में मतलब कि नीचे वाले हिस्से में रहा करते थे, बोल सकते हो। Administrative, public buildings and granaries were located inside the fort. और जो ये फोर्ट बना रखे थे ये ऊंची जगह पे होते थे जनरली तो। और ये जो है ना यहाँ पे खासतौर पे एडमिनिस्ट्रेटिव यानी कि जो प्रशासन के जो काम होते थे वो होते थे। पब्लिक बिल्डिंग्स यहाँ पे थी कुछ, और साथ में ग्रेनरीज मतलब कि जो स्टोर गोदाम वगैरह थे ना, जो अन्नागार जिसको कहते हैं, मतलब कि ग्रेनरीज होता है जैसे जहाँ पे अनाज को स्टोर करते हैं, ग्रेन्स को, दानों को स्टोर करते हैं, उसको ग्रेनरीज कहा जाता है। तो वो जो जगह थी वो ऊंचे वाले हिस्से में थी और वेस्टर्न साइड में थी, जबकि ईस्टर्न साइड में सारा जो मतलब कह सकते हो वो भीड़ भाड़ वाला इलाका ईस्टर्न साइड का था, जनता वहाँ पे रह रही थी, सारी की सारी काम वहीं पे होते थे। यहाँ पे बस ऐसे सेफ्टी पर्पस के लिए जो चीज़ें रखी होती थी वो यहाँ पे थी, और जो मेन काम होते थे, ठीक है। The roads of this civilization use to divide the eyes into five six sections. The main road in Mohenjo-daro were 9.15 meter wide and the streets were on the average 3 meter wide. अब यहाँ पे क्या बता रहे हैं, इसको जो है ना जो सिटीज थी उसको डिवाइड कर रखा था, अगर eyes into six five six sections, यानी कि पाँच छः सेक्शंस के अंदर उसको देखने से, मतलब देखते हैं जब हम, तो उसको हमें देखने से ऐसे लगता है कि वो पाँच छः सेक्शंस में डिवाइड कर रखी थी। सड़कें जो होती थी, मोहनजोदारो की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, मोहनजोदारो के अंदर जो सड़कें थी वो 9.15 मीटर चौड़ी होती थी, मतलब ऐसे आपकी गली होती है ना। अब ये मोटी मोटी तौर पे आपको बताऊं, देखो मोटी मोटी तौर ही बता सकते हैं क्योंकि एक मीटर ऑलमोस्ट हमारा थ्री फीट का होता है, तो नौ तिया सत्ताईस, यानी कि सत्ताईस फीट चौड़ी गली। भाई आपकी गलियां जो है ना, आज के टाइम की भी बात करूं, हमारे यहाँ पे गली है अट्ठारह फीट की, सत्रह फीट की, जनरली यही होती है गवर्नमेंट में। उस टाइम पे लोगों ने सत्ताईस फीट की चौड़ी चौड़ी गलियां भाई साहब, और उस टाइम पे तो कुछ चलता भी नहीं था खास, व्हीकल के नाम पे ज़्यादा कुछ था भी नहीं, उस टाइम पे भी इन्होंने इतनी चौड़ी गलियां बना रखी थी, ये देखो तुम। और उसके अलावा रोड थे ये, and the street were on the average three metre wide, और जो गलियाँ थी वो भी तीन मीटर चौड़ी हुआ करती थी, क्योंकि उस टाइम पे ना तो किसी के पास कोई व्हीकल था, कुछ नहीं था, मतलब घर में रखने के लिए पैदल आना पैदल जाना। तो उस टाइम पे लोगों ने नौ फीट की गलियों के आसपास नौ दस फीट की गलियां बना रखी थी, तीन मीटर वाइड थी। तो ये आप इससे आइडिया ला सकते हो, उस टाइम पे लोगों ने सोचा भाई भीड़ भीड़ भाड़ नहीं होनी चाहिए यहाँ पे, है ना।
Roads were unpaved but special attention was paid to cleanliness. मतलब कि वो ऐसे कह सकते हो कि जो रोड थे ना वो ऐसे सड़कें पक्की, अब तारकोल तो उनके पास था नहीं, कोल तार वगैरह, तो, तो उन्होंने जो है अनपेव्ड थी, वो कच्ची सड़कें थी, लेकिन उनकी साफ सफाई नेक्स्ट लेवल भाई, क्लीनिनेस के लिए जो बहुत अटेंशन पे करी जाती थी। Dustbin were also kept on the side of the roads. ये देखो तुम उस टाइम पे, आज के टाइम पे तुम कितने स्टूडेंट है जिनके आसपास की गलियों में, मतलब गली में या गली के किनारे पर जो है डस्टबिन रखा हुआ है, नहीं है ना। उस टाइम पे थे भाई डस्टबिन रख रखे थे उस टाइम पे, आज से तीन हज़ार साल पहले डस्टबिन यूज करते थे ये लोग। ये देखो तुम कितने एडवांस लोग थे। और ये क्या आ रहा है भाई, विजुअल सर्च मोर ऑप्शंस नहीं चाहिए भाई, मैं नहीं लगा रखा फोटो, ये ये तो ऐसी पता नहीं क्या आ गया। चलो देखो ये जो है ये सिटी डिजाइनिंग आपको यहाँ पे इस फोटो से देख सकते हो कैसे बना रखी थी। यहाँ पे ये जो है ये मेन रिवर जा रही थी, यहाँ से स्पेशल पानी लेके आए, यहाँ पे बनाया सिस्टम। और ये देखो पीछे से पानी आ रहा है, ध्यान दोगे अगर तुम, यहाँ से पानी आ रहा है और यहाँ से वापस जा रहा है भाई, यहाँ से नहीं आ रहा ये पानी। अगर आप सोचो यहाँ से आ रहा है, पानी यहाँ से आ रहा है, जा यहाँ पे रहा है वापिस से, है ना। खेती वेती भी करनी शहर में चाहिए सारा कुछ। और ये देखो ये कितना बड़ा जो सिस्टम बना रखा है। तो ये भी जो है हमको एक साइट पे मिला था, तो उसका फोटो है ये, मतलब कि बुक में यही फोटो दे रखा था आपकी, ठीक है ना, तो वही फोटो है ये। चलो आगे बढ़ते हैं। The drains of the houses used to fall in the big drains on the side of the road. अब नालियों की बात करते हैं भाई, ड्रेन्स होती है नालियाँ, तो नालियाँ कैसी थी उनकी, देखो नालियाँ, आपकी नालियाँ कैसी है, हमारे आसपास की बात करते हैं, जैसे बोल सकते हो कि जैसे हमारे यहाँ आसपास का एरिया है ना, वैसा जो माहौल है, जो टेक्नोलॉजी हम यूज़ कर रहे हैं, वो ऐसा सा ही उनका हाल था। इनका जो है ड्रेन्स कैसी थी बता रहे हैं कि the house use to fall in the big drains on the side of the road. पहले जो है एक बड़ा नाला होता था, जैसे ये घर हो गया, अभी बहुत सारे घर हो गए ना ऐसे बन बन बन, अरे चकोर भी नहीं बनते भाई मेरे हाथों से घर। चलो ये घर थे तो इन घरों में से नालियाँ निकलती थी, ऐसे नालियाँ जा रही है पूरे घर के पास से, और ये पूरा जो पानी है वो कहाँ जाएगा, फिर मेन नाले में जाता है, मेन ड्रेन में या बिग ड्रेन में वो जा रहा था। Then the water use to go to the out of the city through drains, और इन्हीं नालों से जो है धीरे धीरे वो बहता हुआ ऐसे शहर से बाहर चला जाता था। जैसे आपके गांव में, गांव में से होंगे ज़्यादातर स्टूडेंट, तो, तो उनको पता होगा, मतलब शहरों में तो पता ही नहीं है क्या कहाँ चल रहा है भाई, सब अंडरग्राउंड कर रखा है सिस्टम। लेकिन गांव में पता लगता है कि नाली से नाले में पानी गया और पानी नाले से बहता हुआ गाँव से बाहर जो है जोड़ में चला गया, या फिर अगर कोई नाला है बड़ा नाला मतलब कि, तो उसमें चला जाता है। तो वो सीन था, वही सीन इन लोगों ने भी कर रखा था। द ड्रेन्स, भाई पेन कहाँ चला गया मेरा। The drains were made of solid bricks and were covered with above, यानी कि उनको जो है पक्की ईंटों से, नालों को पक्की ईंटों से बना रखा था और उनको कवर भी कर रखा था ताकि उनके अंदर मच्छी मच्छर वगैरह ना बने, मतलब कि उनको ढक भी रखा था, ना, नालों को ढक रखा था पूरा, नालों को भी नालियों को भी, सब पक्का सिस्टम था, बहुत बढ़िया वाला। तो मेरे को इतना अजीब लगा यार कि मतलब आज के टाइम पे हमारे यहाँ पे भी नाले ढके नहीं जाते, और मैंने और, और भी बहुत सारी जगहों पे देखे नाले नहीं ढके जाते, लेकिन इन लोगों ने ढक रखे थे भाई। मच्छर वक्कर, मच्छर का चिंता नहीं करनी इनको बिल्कुल भी कि मच्छर हो जाएंगे यहाँ पे, सफाई भी पूरी बिल्कुल से।
कोरोना तो नहीं आ गया था उस टाइम पे। <laughs> The residence residential building of this civilization had three और फोर रूम्स। जो रेजिडेंशियल बिल्डिंग यानी कि जिन लोग घरों में जो लोग रहते थे, रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स थी, उसमें तीन से चार कमरे हुआ करते थे। एक किचन था, बाथरूम था and courtyard in the middle of the building. तीन चार कमरे थे, किचन भी अलग अलग से होते हैं चीज़ें, कहीं इनको भी कमरों में काउंट मत करना, ठीक है ना। तो एक एक किचन होता था, बाथरूम होता था और कोर्ट यार्ड होता था, मतलब आंगन कहते हैं जिसको, मिडल ऑफ द बिल्डिंग, घर के बीचों बीच वो भी होता था आपका <clears throat> आंगन भी होता था। मतलब कि जैसे बोल सकते हो नॉर्मल से घर थे यार, दो मंजिल तीन मंजिल के भी मिले हमको बहुत सारी जगहों पे। बट यहाँ पे ये चीज़ आप नोटिस करो, उस टाइम पे भी इतना चीज़ को ध्यान रखा जाता था, आंगन भी चाहिए भाई, बाथरूम भी चाहिए। ऐसे नहीं है आप लोग सोचो कि जंगलियों की तरह वो जो है जंगलों में हगने चले जाते हुए, नहीं नहीं, वो बाथरूम यूज़ करते थे भाई, एडवांस लोग थे। The homes of the affluent also had wells and toilets, जो है और लोगों के जो बाकी लोगों के भी थे सबके में जो है ऑलमोस्ट सेम सा ही सीन था। जो the homes of affluent, affluent होते हैं जो अमीर लोग थे या संपन्न लोग थे, उनके पास भी सेम सा ही सीन था, उनके पास भी कुएं थे। देखो जो ज़्यादा नॉर्मल भाई एक होता है ना हमारा लेवल है कंगाली वाला, ठीक है, एक होते हैं एडवांस थोड़े से अमीर। तो जिन जो लोग अमीर थे ना उनके पास टॉयलेट्स तो थी, साथ में वेल्स भी थे, उनके घर में खुद के कुएं हुआ करते थे पानी के लिए। Evidence of the plastering had has also been found on the windows, यानी कि उस समय पे हमें सबूत मिले हैं, कुछ एविडेंस मिले हैं प्लास्टर करने के। पीओपी होती है ना, जैसे प्लास्टर करते हैं वो पुट्टी सी करते हैं यार दीवारों पे, तो उसके सबूत भी हमको मिले हैं। वहाँ पे जो है विंडोज भी यूज होती थी, sky lights, floor and walls in the house, कई जगहों पे ये चीज़ें हमको देखने को मिली हैं। मतलब कि in the in community buildings there were there are assembly halls, granaries and baths. ये देखो तुम कम्युनिटी बिल्डिंग्स के अंदर भी असेंबली हॉल होते थे, ग्रेनरीज यानी कि वही गोदाम वगैरह, और बाथ्स नहाने का जुगाड़ होते थे। Bricks in the ratio, bricks जो है ईंटें जो बनती थी वो one ratio three, one ratio one ratio two ratio three और one ratio two ratio four has been found in the construction of the building. तो इस रेसो में ये बनती थी। ये जो है ना आप सोचो भाई इतनी बड़ी रेसो किसकी आ गई, लेंथ विड्थ हाइट ऐसे होता है ना, तो वो चीज़ें हैं उनकी रेसो है ये, तो उस हिसाब से ये बनती थी। मतलब ऑलमोस्ट मान लो आज की जो ईंटें हैं ना उनके साइज से की थी, ज़्यादा फर्क नहीं था। Art of Saraswati Indus civilization, art का मतलब क्या होता है, कला। क्या क्या चीज़ें उन्होंने डिजाइन कर रखी थी, क्या क्या वो करते थे, उनके अंदर क्या हिडन टैलेंट था वो भी हम जान लेते हैं। Metal and clay sculptures were mentioned in the civilization. उस समय पे हमको जो है ना इस सिविलाइजेशन में मेटल्स की और साथ में क्ले होती है मिट्टी, ठीक है ना, उनके जो है मूर्तियाँ स्कल्पचर्स होती है, मूर्तियाँ वगैरह, तो ये चीज़ें हमको मिली हैं इस सिविलाइजेशन में देखने को मिलती है। In addition pieces bread and pottery were made. यहाँ पे जो है इसके अलावा आपको देखोगे तो मोहरे, बीड्स, मनके वगैरह जो है, मोती वगैरह यार बेसिकली वो चीज़ें, बर्तन वगैरह, मिट पोटरी होती है, मिट्टी के बर्तन और पीसीज होती है, मोहरे, जो मोहरे ऐसे जैसे ठप्पा मारते हैं ना कोई तो स्टैंप वगैरह, तो वो ऐसी चीज़ें भी हमको यहाँ पे देखने को मिली है। The fragment made idol found from Mohenjodaro is 19 centimetre tall which is very famous. ये जो है ना एक आइडल मिली है हमको, मतलब एक मूर्ति मिली है बेसिकली कह सकते हो। तो ये जो है ना फ्रेगमेंटेड, फ्रेगमेंटेड होती है टूटी हुई। अब भाई आज से 2000 साल पहले तुम कुछ रख के गए और वो जिंदा सही सबू सही मतलब सही तरीके से बच गया, वो भी मिट्टी का बना हुआ, तो भाई लीजेंडरी काम हो जाएगा वो तो, है ना। तो इसीलिए जो है वो हमको टूटी हुई मिली है, वो तो मिलनी थी, काफ़ी बड़ी मूर्ति मिली है मेल आइडोल की, मेल की मिली है वो, found on the Mohenjodaro, Mohenjodaro की साइड से मिली है, जो कि 19 सेंटीमीटर लंबी है, विच इज़ वेरी फेमस, बहुत फेमस है ये। आपको एक बूढ़े से का फोटो मिलता है। अब ये जो आइडोल है of world famous metal dancer has been, the idol of a world famous metal dancer has been found from Mohenjodaro. एक जो है फेमस मूर्ति भी हमको मिली है जो कि नर्तकी की है, मेटल, मेटल की मूर्ति है जो कि डांसर की फॉर्म में, मतलब कैसे जो नाचने वाली है ना, तो उसकी फॉर्म में हमें एक और मेटल की मूर्ति भी मिली है देखने को। Clay sculptures of man, women and animals and birds have been found. मिट्टी से जो है मैंस के स्कल्पचर्स, वुमेन मतलब कि स्कल्पचर समझ गए ना, मूर्तियाँ वगैरह, तो पुरुषों की, महिलाओं की, बच्चों की, एनिमल्स की, पक्षियों की, सबकी मिली है। मतलब कि ये लोग खाली बैठे थे, कुछ काम तो था नहीं, जो मिला मिट्टी से बना दिया इन्होंने। Animals and birds includes the ox, sheep, goat, dog, elephant, boar, peacock, duck, parrot and pigeon. ये जो है हमको एनिमल्स देखने को मिले हैं इनकी सिविलाइजेशन के अंदर। Seals in the civilization are mainly square और रेक्टेंगुलर। अब ये सील्स क्या होती है भाई, सील्स, सील्स <clears throat> तो सील्स होती है हमारी जो ठप्पे मारते हैं हम, ऐसे होता है ना जैसे कि एक पैकेट आता है आपके पास में, एक डाक आई है, डाक आई है ना, ये डाक आ गई, यहाँ पे एक वो लगाते हैं लाल सा एक ठप्पा सा, तो वो वाली सील्स, ये अलग चीज़ थी। मतलब कि एक होता है ऐसे, एक तो मोहर होती है, एक ये सील थी जो कि आपकी सेफ्टी पर्पस के लिए होती, यूज़ की जाती है। जैसे कि आप अगर नया डिवाइस लेते हो फ़ोन वगैरह, तो वहाँ पे भी हमें देखने को मिलती है, वो टाइम पे भी सील्स यूज करी जाती थी, are mainly square and rectangular, लेकिन वो गोल नहीं होती थी, वो या तो स्क्वायर ऐसे वाली शेप में होती थी या ऐसे वाली लंबी वाली सील होती थी। On which animals, birds, deities and scripts has been inscribed with the suitable instruments. यानी कि उस समय पे जो है ना इन सील्स के ऊपर, आजकल तो हम नाम वाम लिखते हैं, भारत सरकार मान्यता प्राप्त, ठप्पा मार दिया, चलो। उस समय जो है बर्ड्स के या फिर जो है पशु पक्षी या फिर जो है डाइटीज, डाइटीज होते देवी देवता जो हमारे होते हैं ना, मतलब कि उस समय हमारे नहीं, उस समय के जो देवी देवता थे उनके, और मतलब अजीब से मिले हमको देखने को, पता नहीं कौन से देवता थे। और उसके अलावा जो है हमको स्क्रिप्ट्स, स्क्रिप्ट्स होती है उस समय की भाषा, ठीक है, वो सारी चीज़ें हमको उनके ऊपर देखने को मिली हैं, उन पे छपी हुई मिली है। ज्वेलरी ऑफ द सिल्क हड़ी, ओनियक्स का कांच, ivory, gold, silver, copper are found. तो हमें कुछ ज्वेलरी भी देखने को मिली जो कि हमको जो है सेलखड़ी जो है सेलखड़ी से मिलती है। उसके अलावा ओनेक्स जिसको हम गोमेद कहते हैं, मतलब कि अजीब से मटेरियल है ये, समझ आए तो आए, कोई बात नहीं, नहीं तो छोड़ देना, ठीक है। कौन चीज़ जो कि शंख होते हैं उनसे आइवरी यानी कि हाथी दांत और सोना चांदी, देखो सोने चांदी से तो आज भी बनाते हैं हम कॉपर तांबे से, लेकिन उस समय जो है हाथी दांत से, जो ऐसे आपने आदिवासी लोग देखे ना, वो गले में एक हाथी दांत सा टांग के रखते हैं, तो वो वाली जो है उस टाइप से की ज्वेलरी हमको देखने को मिली थी इन साइट्स के ऊपर से। Political life of Saraswati Indus civilization. अब हम बात करेंगे पॉलिटिकल लाइफ की। पॉलिटिकल लाइफ यानी कि उस समय का राजनीति कैसी चलती थी, कैसे मैनेजमेंट था उस समय सारे सिस्टम का, वो भी जान लेते हैं। In the Mesopotamian civilization, Mesopotamia एक अलग सिविलाइजेशन है जो कि आप नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ोगे। अगर इस वीडियो पे थोड़े से अच्छे लाइक they देते हो यार, वो तुम्हारी इच्छा भाई, लाइक दोगे तो मैं अगला वीडियो पे काम करूँगा, क्योंकि मेरे को भी देखो अभी इतिहास करवा रहा था मैं और मेरा पूरा नहीं हुआ वो, जो कि बुक्स मेरे पास ऑलरेडी हैं वो भी पूरी नहीं कर पा रहा हूँ मैं, क्योंकि भाई टाइम लगता है इन चीज़ों को करने में। बट हाँ, आप लोगों को क्योंकि एग्जाम देना है, टेंथ की या बोर्ड की क्लास है, तो आपके लिए मैंने स्टार्ट कर दी थी ये चीज़। अब अगर अच्छी लगेगी आपको तो भाई मैं और पूरी कंप्लीट बुक भी करा दूंगा आपको जल्दी, मतलब एक, एक महीना लगता है मेरे को एक बुक खत्म करवाने में, पूरी लिख के और ये सारी चीज़ें करवाने में। तो अब आप देख लो आपको कितने टाइम में चाहिए, धीरे धीरे भी करवा देंगे, तेज़ी से भी करवा देंगे, वो आपकी इच्छा है। अगर आप लाइक करते हो तो अच्छे से। चलो कमेंट वमेंट में बता देना यार वीडियो अच्छी बनी है या नहीं बनी है, मज़ा तो आ गया, समझ में तो आ गया ना, ठीक है। इन द मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन, ये जो मेसोपोटामिया की सभ्यता है वो दूसरे चैप्टर में हम पढ़ेंगे, सेकंड चैप्टर के अंदर, बट फिलहाल समझते हैं ये सिविलाइजेशन थी। The administration of the city states was in the hands of the priestly ruler and the entire land was the property of temples. यानी कि उस समय जो है इस सभ्यता में, इस मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन के अंदर क्या था कि जो शहरों का जो नियंत्रण था ना वो सारा का सारा प्राइस्ट के पास होता था, पादरी लोग उनके पास होता था, सारी जमीन की ओनरशिप मंदिरों के जो पुजारी थे, पादरी थे, उनके पास सारा ही कंट्रोल मैनेजमेंट होता था। Scholars believe that the administration of the Saraswati Indus civilization was conducted from two capitals named Harappa and Mohenjo-daro. तो यहाँ पे बताया जाता है स्कॉलर्स बिलीव्ड, स्कॉलर्स क्या होते हैं, विद्वान लोग जो अपने आप को बहुत नेक्स्ट लेवल का बंदा मानते हैं, तो वो लोग बिलीव करते हैं, इस बात को मानते हैं कि Saraswati administration of Saraswati Indus civilization was conducted from two capitals, यानी कि जो मैनेजमेंट थी, जो भी नियंत्रण था ना, वो दो शहरों से करा जाता था, क्योंकि शहर काफ़ी बड़े थे, दो कैपिटल्स हुआ करती थी नेम्स, जिनको हड़प्पा और मोहनजोदड़ो। क्योंकि हमें क्या मिला एक्चुअली में, जब हमने डिस्कवरी करी, डिस्कवरी कहेंगे शायद आई थिंक इसको, तो हमने जो भी ये शहर डिस्कवर करे तो उस टाइम पे क्या था, फाउंड हुए थे हमको बेसिकली। तो, तो ये जो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो ये काफ़ी बड़े शहर हमको देखने को मिले, मैनेजमेंट इनमें काफ़ी अच्छा था। तो ऐसा लगा कि इस पूरी सिविलाइजेशन को, इंडस सिविलाइजेशन को दो कैपिटल्स हुआ करती होंगी, जिसको हम हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के नाम से कह सकते हैं। तो ये उन लोगों का मानना है भाई, आप भी मान लो, आप मान लो कि हड़प्पा हड़प्पा थी, मोहनजोदड़ो नहीं थी, तो आपकी इच्छा है वो भी। तो लोगों का मानना है भाई, विद्वान लोगों का ये मानना है। There are not much evidence of the political life of this civilization. उस समय पर हमें जो है ज़्यादा पॉलिटिकल लाइफ के बारे में, इसके बारे में ज़्यादा जानने को जानकारी नहीं मिलती है, बस काम चलाओ थी, ठीक है।
चलो आगे बढ़ते हैं। Social life of Saraswati Indus civilization. देखो ये था असली मुद्दे की बात है ना, उस समय का समाज कैसा था, सोशल लाइफ कैसी थी, सामाजिक जीवन कैसा था उनका, उसके बारे में जानते हैं। The society of this civilization must have been divided into many classes. Many classes होती है मतलब कि बहुत सारे वर्गों में, क्षेत्रों में उनको बांट रखा था, कैटेगराइज कर रखा था उस समय भी लोगों को। Cities were divided into fortification fortification area and housing area. शहर जो थे उनको भी बना रखा था कि जो है हाउसिंग एरिया अलग थे उनके, फोर्टिफिकेशन, फोर्ट, फोर्ट वर्ड समझ रहे हो ना, फोर्ट बना बने होते थे जहाँ पे हमने जाना ना कि एक साइड में जो है लोग रहते थे, एक साइड में फोर्ट वगैरह बना होता था। तो वही बात हो रही है यहाँ पे कि फोर्टिफिकेशन एरिया अलग थे और यहाँ पे हाउसिंग एरिया अलग थे। द वेल्थी पीपल और the rural ruling class use to reside in the city forts. जो अमीर लोग थे या जो लोग राज करते थे उस समय के लोगों के ऊपर, तो राजा लोग यार बेसिकली, तो वो फोर्ट्स के अंदर रहते थे। The fort area of the Dholavira was divided to two parts. Dholavira के अंदर जो है फोर्ट को भी दो हिस्सों में बांटा हुआ था। Security and special facility were taken care in the fortified areas. अब ये मानते ही हैं भाई कि उस समय जो है ना सिक्योरिटी और जो है स्पेशल जो सुविधाएं हुआ करती थी वो सारी फोर्ट वाले लोगों को मिलती थी, दूसरे लोग ऐसे ही भूखमरी का जीवन जी रहे होंगे, पता नहीं कैसे काम चला रहे होंगे। <clears throat> अब यहाँ पे बताते हैं traders, soldiers, officer, craftsman and the labours lived in the residential area. जो भी बाकी लोग थे, ट्रेडर्स होते हैं व्यापारी लोग, सोल्जर्स यानी कि सैनिक, उसके अलावा ऑफिसर्स यानी अधिकारी लोग, क्राफ्ट्समैन शिल्पकार एंड लेबरर्स यानी कि मजदूर, लेबर जिसको कहते हैं, तो वो सारे के सारे जो है रेजिडेंशियल एरिया में ही रहते थे। The residential area at Harappa and Mohenjodaro were not even surrounded by the defences, यानी कि डिफेंस के लिए ऐसे होता है ना जैसे किले बनते हैं, राजाओं का ये किला हो गया मान लो, तो इसको सेफ्टी के लिए पूरी एक चार दीवारी करी जाती थी पहले के टाइम में। आपने बहुत सारी फिल्मों में देखा होगा ना, मतलब बाहर से राजा आया, हमला करा भाई, ऐसे यहाँ पे आके दीवार टाप के फिर घुस गए राजा, तोड़ दिया, मार दिया राजा को। तो ये जो सिक्योरिटी वॉल हुआ करती थी, तो हमें ये पता चला, हमें क्या पता चला कि जो Harappa and Mohenjodaro were not even surrounded by defence, तो इनके पास कोई डिफेंस नहीं थी, कोई चार दीवार इन्होंने नहीं करवा रखी थी। But evidence of the fortification has been found in the Kalibangan, Lothal, Banawali and Dholavira. लेकिन इन स्टेट्स के अंदर हमको इनके एविडेंस देखने को मिलते हैं। Farmers, potters, carpenters, sailor, labourer, jewellers and weavers were important classes in the society of the civilization. यानी कि ये जो सिविलाइजेशन थी इसके अंदर बहुत सारे लोग रहते थे, बहुत अलग अलग कैटेगरी के, जैसे कि हमें बता रहे हैं फार्मर्स यानी खेती करने वाले लोग, पोटर्स यानी कि जो पोट बनाते हैं, घड़े वगैरह बनाते हैं ना, मिट्टी कुम्हार जिनको बुलाते हैं, तो वो लोग, कारपेंटर ये तो सबको पता है लकड़ी वकड़ी का काम करते हैं, सेलर्स वगैरह, सेलर्स होते हैं नाव पे काम करते हैं, जो पानी का काम होता है ना, जैसे नाव में सामान ले जाना या वो चीज़ें। तो ऐसा नहीं है कि भाई उस टाइम के लोगों को पता नहीं था नाव क्या, नाव यूज़ करते थे। हमने चैप्टर में भी मतलब ये अभी थोड़ी देर पहले फोटो देखी थी, उसमें ये जो है बुक में से ही उठा के सारी फोटो मैंने फालतू में ऐड नहीं करी कहीं से ढूंढ के। लेबर्स, लेबर तो सबको ही पता है। ज्वेलर्स जो आभूषण वगैरह बनाते हैं वो लोग, एंड वीवर्स जो कपड़ा बनाते हैं। तो ये सारे लोग were important classes in the society. ये सारी जो सोसाइटी में इंपॉर्टेंट क्लास मानी जाती थी। इनके अलावा कोई कैटेगरी वैसे मुझे लग नहीं रहा बची होगी, बट जो भी थी सारी इंपॉर्टेंट थी, सब अपना जो है एक सर्कल पूरा कर रहे थे। द मेन फाउंड में sorry main food of the people. अब आप लोग सोचोगे भाई ये लोग खाते क्या थे, मतलब इस समय जो है ये चीज़ आपको अजीब नहीं लग रहा क्या, मतलब कि यार इन लोगों के पास इतनी सारी टेक्नोलॉजी थी, मतलब इतनी सारे कैटेगरी बना रखी, शहर बना रखा, बसा रखा, उसके अलावा ये लोग इतना सारी चीज़ें बनाते भी थे। अब ये लोग खाते क्या थे, खेती किस चीज़ की करते थे? आप लोग क्या खाते हो, गेहूँ, चावल, दाल, है ना, यही खाते हो ना, या कुछ और खाते हो, घास फूस तो नहीं खाते? तो यही वो, वो लोग भी यही खाते थे। The people of this civilization were barley wheat, barley, wheat, rice, fruits, vegetables, milk, meat. Meat के अंदर जो है फिश, शीप, गोट, स्वाइन, इनके जो है मीट इंक्लूड होते थे। एविडेंस ऑफ, यहाँ पे अब आपको नहीं पता होगा क्या क्या बोल दिया इन्होंने, है ना, मतलब नहीं समझ आता है ना। देखो एक होता है ना नवरात्रि पे एक जौ नाम का शब्द होता है, जौ, जौ कहते हैं हम उसको, जौ गेहूँ जैसा सही होता है, मतलब गेहूँ जैसा नहीं होता वैसे तो, तो जिससे यार ओट्स वोट्स भी बनते हैं, जो जिम वगैरह करते हैं उनको पता होगा। तो ये जो है बार्ले उसको कहते हैं। उसके अलावा जो है वीट, सबको पता है वीट राइस क्या होते हैं, फ्रूट्स, वेजिटेबल, मिल्क, मीट, सबको पता है ये चीज़ें, ठीक है। बार्ले थोड़ा अजीब सा वर्ड था तो मैंने बता दिया, जौ जो होता है। उसके अलावा जो है जो, जो लोग जो चीज़ें आप खाते हो ना, यही तो खाते हो आप भी, वीट खाते हो, राइस खाते हो, फ्रूट्स खाते हो, वेजिटेबल खाते हो, किसी के घर में भैंस है तो मिल्क खाते हो, नहीं पीते हो मिल्क तो, और कोई लोग अंग्रेज जो है मीट वगैरह भी खाते होंगे। तो यही चीज़ें हम लोग खाते हैं, यही चीज़ें वो लोग भी खाते थे यार। Evidence of cooking and grinding of food is also found from the stove, silbatta etcetera found in the excavation. सिलबट्टा क्या होता है, आजकल जो है ना यूपी के साइड में आज भी इस्तेमाल करते हैं। जैसे कुंडी देखिए, अभी हमारे पास तो कुंडी बुलाते हैं भाई, अब हरियाणा में हमारे एरिया में, अब अलग अलग एरिया में अलग अलग नाम हो सकता है, हरियाणा में भरोसा नहीं है। एक ऐसा पत्थर सा होता है यार, पत्थर के ऊपर जो है मतलब एक कुत्का सा लो और उसमें जो है कुछ सामान डालो, मिर्च विर्च कूटने का काम आता है, घर पे कूटते होंगे। आपके एरिया में क्या कहते हैं, हमारे यहाँ पे तो कुंडी, कुंडी कहते हैं उसको। अब आपके एरिया में जो कहते हैं कमेंट में बताना, मेरे को मज़ा आएगा, मेरे को जान को, मेरे को भी जानने को मिलेगा, ठीक है। तो ये जो है इसको इस्तेमाल करते थे उस समय, उसको सिलबट्टा कहते थे। उसमें क्या करते थे वो लोग, ऐसे पत्थर होता था थोड़ा ऐसे से वाला, और इसमें जो है मसाला वसाला जो भी रखना उनको, और उसके बाद एक पत्थर होता था गोल सा, और उसको ऐसे गड़ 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 ऐसे कर करके उसको मसाले को पीसा करते थे। तो ये लोग जो है ग्राइंडिंग का काम भी करते। उसके अलावा ये लोग कुकिंग भी करते, खाना पकाते भी थे, ऐसे नहीं थे कच्चे गेहूँ को खा गए भाई, पकाते थे, रोटी वोटी बना के खाते थे मस्त वाली, ठीक है। For food thali, glass bowl and lota etcetera use. उस समय पे थाली भी मिलती थी खाने के लिए, उसके अलावा ग्लास भी मिलता और लोटे वगैरह भी इस्तेमाल किए जाते थे। तो ये देख लो, जैसे हम लाइफ जी रहे हैं ना, वैसी ही लाइफ ये लोग भी जी रहे थे। एड-, अब हम तो एडवांस सिविलाइजेशन मानते हैं अपने आप को, लेकिन इन लोगों ने तो एडवांस भी नहीं माना, फिर भी ऐसे थे। At that time both man and woman use to wear ऑर्नामेंट्स, ऑर्नामेंट्स होते हैं आभूषण, यानी कि जो ज्वेलरी वगैरह आजकल तो औरतें पहनती है, लेकिन पहले के टाइम में उस समय पे जो है मेंस और वुमेन्स दोनों जो है ऑर्नामेंट्स को पहना करते थे। इन ऑर्नामेंट्स मेनली नेकलेस होते थे, arm band, bracelet, ring were worn, यानी कि नेकलेस तो सबको पता है गले का हार होता है, आर्म बैंड यानी कि हाथ पे जो है बाजू बंद जिसको कहते हैं, जैसे आपने महाभारत और ये चीज़ें देखी है ना, उस समय बाजुओं पे एक वो पट्टी सी बांध के रखते हैं, कड़ा सा पहन के रखते हैं वो, तो वो वाली चीज़ है ये। उसके अलावा ब्रेसलेट जो कि हाथों में पहनी जाती है, रिंग्स वगैरह, तो ये चीज़ें उस समय लोग और औरतें दोनों ही पहना करते थे। और अमीर लोग क्या करते थे, अब ये तो गरीब पहनते थे भाई, अमीर नहीं पहनते थे, गरीब लोग अलग पहनते थे, अमीर अलग पहनते थे, थोड़ा सा फर्क था। The rich use to wear ornaments, अब पहनते सब ऑर्नामेंट्स थे, लेकिन इनके जो ऑर्नामेंट्स थे अमीर लोगों के वो gold, silver, semi precious stones, ivory, यानी कि हीरे जवाहरात सोना चांदी से मिलके उनके बने होते थे। जबकि जो है poor wore ornaments made of clay, bone and stone, वो जो है जो गरीब लोग थे वो मिट्टी के, हड्डियों के और पत्थरों के जो है आभूषण पहना करते, और ये लोग सोने चांदी के। उस समय मतलब आप समझ सकते हो उस समय भी सोना महंगा था भाई, ये अजीब ही बात थी, है ना। The mainly they mainly used ivory shoulders and copper glasses, वो जो है मुश्किल से जो है इस्तेमाल करते, हाथी दांत से जो कंधे वगैरह बाद मतलब कंधों पे टांगते थे ना जो चीज़ें, तो वो जो है हाथी दांत से मुश्किल बनाते थे। और कॉपर ग्लासेस और तांबे के शीशे का जो है प्रयोग करते थे। मतलब ऐसे देखते हैं ना, मुंह देखने हैं, बाल बांधने आपको जो है, या फिर कुछ काम करना है, दर्पण का तौर पे ग्ला जो मिरर होता है, मिरर के लिए जो है वो कॉपर ग्लास का इस्तेमाल करते हैं। कॉपर को एज अ ग्लास यूज करते थे, कॉपर को ऐसे पीट पीट के ऐसे शीशा सा बना लेते और उसमें अपना थोबड़ा देखते थे। दिखता था यार, मेरे को लगता नहीं है दिखता होगा कुछ, जो भी था उनकी टेक्नोलॉजी थी यार, हम क्या करें। Women also use to apply kajal, surma, vermilion. The game of the chess and dance were their mean of entertainment. यानी कि उस समय देखो ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ सकते हैं कि उस समय के लोग जो है कि एंटरटेनमेंट के रिसोर्सेज क्या थे, तो वो जो है चेस खेलते थे और डांस करते थे, जो जंगली डांस होता है वो करते होंगे, और साथ में चेस खेलते थे। भाई चेस इतना दिमाग वाला गेम उस समय भी खेलते थे, सोचो जरा कितनी एडवांस लाइफ थी। चलो आगे बढ़ते हैं। Economic life of Saraswati Indus civilization. Economic होती है आर्थिक, यानी कि रोकड़ा पैसा कैसे जीवन चल रहा था, या फिर कुछ गरीब अमीर क्या फ़र्क था, बहुत सारी चीज़ें हैं, उगाते क्या थे, वो बहुत सारी चीज़ें। और ये जो टॉपिक है ना इस चैप्टर में बहुत काम का होने वाला है इकोनॉमिक लाइफ के बारे में, क्योंकि आपसे पूछ सकते हैं एग्जाम में टू मार्क्स में, मतलब कि वो लोग क्या उगाते थे, क्या खाते, क्या पीते, क्या नाचते पहनते, क्या किन को पालते थे, तो ये चीज़ें पूछ सकते हैं, ठीक है। The region of the Saraswati Indus was very fertile, सबको पता है भाई रिवर के बैंक पे थी ना, तो इसी वजह से ये फर्टाइल लैंड थी, बहुत उपजाऊ भूमि हुआ करती थी। The people here mainly cultivated wheat, barley, rice, moong, lentils, peas, mustard, cotton, sesame etcetera. तो ये लोग जो है इन सब चीज़ों की खेती करते हैं। नहीं पता क्या क्या खेती करते थे, चलो हम बताते हैं। वीट गेहूं की, बार्ले, बार्ले तो सबको पता चल गया, पहले भी बताया था, जौ, राइस, चावल, मूंग, मूंग होती है भाई, ठीक है ना। और ये लेंटिल्स, ये होती है मसूर की दाल होती है ना, मसूर की दाल होती है एक टाइप की, तो वो ठीक है। पीस, मटर, मस्टर्ड, मस्टर्ड होती है आपकी सरसों, जो तेल होता है सरसों का तेल जिसको कहते हैं, कॉटन कपास जो होता है, उसके अलावा शीशम यानी कि तिल, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें ये लोग जो है उगाते थे, यानी कि ये देखो ऑलमोस्ट सारी चीज़ें उगाते थे, खाने पीने की मौज हो रखी थी इनके यहाँ। तो the specific type of crop, method of planting crop, agriculture equipment, irrigation system etcetera so agriculture developed of the time. उस समय के लोग, ये देखो तुम, उस समय के लोग जो है प्लांटिंग करते थे। प्लांटिंग होते जैसे चावल उखाड़ के ऐसे प्योद बना के खेतों में लगाते हैं ना, तो वो वाली चीज़ें, वो प्लांटिंग भी ये लोग करते थे। एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट भी इनके पास थे, इरिगेशन का सिस्टम भी इनके पास था, यानी कि पानी में ऐसे नहीं है कि भगवान भरोसे बैठे ना भाई ना, पानी का सिस्टम सारा कुछ इन्होंने कर रखा था। और ये चीज़ें बताती हैं कि उस समय पे एग्रीमेंट, एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट कितनी अच्छी थी। The stone sickle obtain from the Mehrgarh. अब जो है यहाँ पे बताते हैं कि स्टोन सिकल, सिकल क्या होती है, एक आपकी दराती होती है, ऐसे न्यार व्यार काटना होता है, तो वो जो है हमको मिली है मेहरगढ़ से। अब उससे आप सोच सकते हो कि उस समय के लोग एडवांस थे। अब उस समय लोहा से नहीं बनाई होगी, बुद्धि नहीं लगाई होगी, बट जो भी है पत्थर की हमें एक दराती मिली है, या फिर ऐसे मॉडल बना के तो नहीं रख दिया था। The ploughing field obtain from Kalibangan. उसके अलावा जो है जो प्लोइंग फील्ड होता है, जुता हुआ खेत, जैसे हम टीलर वगैरह यूज़ करते हैं ना खेत में और उसके बाद छोड़ देते हैं, तो वैसे तो जो है हमको कालीबंगा के अंदर देखने को मिले हुए जुते हुए खेत के सबूत। And the sample of the plough obtain from the Banawali are proof of this. और उसके अलावा जो है हमको प्लो मिला है, प्लो होता है हल, जो ऐसे एक लकड़ी सी होती है, ऐसे पैनी सी कील होती थी ना पहले, पहले के लोग आज से लगभग पचास सौ साल पहले वही चीज़ इस्तेमाल करते थे, और आज से पाँच छः हज़ार साल पहले भी वही इस्तेमाल करते। भाई टेक्नोलॉजी नहीं बदली, बहुत एडवांस चल रही है आज तक वो। तो ये हमको मिली है बनावली के अंदर से, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ें हमको मिली हैं। ये जो है तीनों चीज़ आपको याद रखनी है। आपसे कैसे पूछेंगे कि मैं जो स्टोन सिकल है वो कहाँ से मिली है, ठीक है, कहाँ से मिली है, मेहरगढ़ से। उसके अलावा आपसे पूछेंगे कि प्लोइंग फील्ड के प्रूफ कहाँ पे मिले हैं, वो मिले हमको कालीबंगा में। उसके अलावा आपसे पूछेंगे कि प्लो कहाँ से मिला है, तो वो मिला है बनावली से। तो ये लोकेशंस आपसे इस तरीके से पूछी जा सकती हैं, तो याद रखने हैं ये लोकेशंस वगैरह तीन ही है बस, ज़्यादा नहीं है। उसके अलावा देखते हैं तो bulls, cows, buffalo, sheep, goat, dog, donkey and pigs were mainly reared in this civilization. और इसके अलावा जो इतने सारे जानवर है, ये सारे जानवरों को ये लोग पालतू थे, ये सारे जानवर पालतू थे। कितने सारे जानवर हो गए भाई, है ना। देवर नहीं पता होगा ना, ऑलमोस्ट सारों के नाम पता होगा यार, सबको पता होगा, है ना। देवर यूज्ड फॉर, अभी टेंथ में आ गए तो पता ही है। They were used for milk, meat, skins and so on. और उनका फिर इस्तेमाल किसके लिए करते थे, मिल्क के लिए, मीट के लिए और चमड़ी के लिए। स्किन होती है चमड़ी, जो कपड़े पहनते थे पहले, क्या पता खालों से कपड़े बनाते थे ना जानवरों की, तो वो भी जो है इस्तेमाल उनमें करते होंगे। The people of this civilization also domesticated horses and camels. और इस समय के जो लोग थे, अब ये जो है अजीब सा लगेगा आपको, गूगल पर अगर ढूंढोगे ना कि इंडस सिविलाइजेशन के लोग किस एनिमल को नहीं जानते थे या किस एनिमल को उन्होंने पालतू नहीं बनाया, तो वो बताएंगे हॉर्सेज। बट इन लोगों ने अब बाद में रिसर्च में पता चला कि भाई मिल गए थे वो भी, ठीक है ना। तो इस इन लोगों ने जो है हॉर्सेज को और ऊँटों को भी जो है इन्होंने पालतू बना रखा था अपना, कई जगह पे एविडेंस मिले है recently. Apart from this evidence of the wild animals like the wild boar, chinkara, deer, nilgai has also been found. और इसके अलावा ये जानवर भी हमको देखने को मिले हैं। और ये क्या क्या जानवर है? वाइल्ड बोर यानी कि जंगली सुअर, चिंकारा, चिंकारा जो है एक एनिमल ही होता है, नाम ही चिंकारा इसका, डियर हिरण और नीलगाय, नीलगाय जिसको हम आम भाषा में रोज बुलाते हैं, जो खेतों में हमारे फसल खा जाते हैं, नीलगाय भी कहते हैं कई जगहों पे उसको, कई जगह पे रोज कहते हैं उनको, ठीक है। हमारे यहाँ पे तो रोज कहते हैं, वैसे नीलगाय होती है वो। तो ये जानवर भी हमें देखने को मिले हैं, इनके भी सबूत हमको देखने को मिले हैं। This civilization has this civilization also imported and exported goods. ये सिविलाइजेशन जो थी ऐसी थी जो इंपोर्ट भी करती थी, एक्सपोर्ट भी करती, यानी कि आयात और निर्यात, जो कि आज के टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट है, उस समय भी ये करा करते थे। It has a system of the measurement, currency भी हुआ करती थी, मीन ऑफ ट्रांसपोर्ट भी इनके पास थे, trade by land was done by bullock cart and the sea route by boats. समुंदर में बोट के थ्रू और यहाँ पे जो है लकड़ी के जो है जो बैलगाड़ी होती थी उससे जो है ये लोग ट्रेड करा करते थे, सामान इधर से उधर जाया करते थे। अब जो है यहाँ पे आगे बढ़ते हैं तो रिलीजियस लाइफ के बारे में जानते हैं। रिलीजियस लाइफ क्या होती है, धर्म कैसे जो है कौन उनका भगवान था, क्या सीन चल रहा था, उसके बारे में हमको जानने को मिलेगा। यहाँ पे चैप्टर आपका ऑलमोस्ट खत्म होने वाला, थोड़ा सा ही बचा हुआ, ज़्यादा नहीं बचा, ठीक है ना। The people of this civilization worshipped the mother power. ये जो है मातृशक्ति की पूजा करते हैं, मदर पावर होता है मातृशक्ति, इनकी जो देवी मानते होंगे तो उसकी पूजा ये करा करते थे। The evidence of which is found in the clay sculptures of women and the making uh, marking of female figure figures on the seal. इसके अलावा जो है हम देखते हैं कि ये जो है ना मिट्टी की मूर्तियाँ, स्कल्पचर्स, क्ले स्कल्पचर्स क्या होते हैं, मिट्टी की मूर्तियाँ। तो ये जो है ना इनके जो सबूत हमको मिले हैं मिट्टी की मूर्तियों पे, ये वुमेन्स के फॉर्म में, और जो है उसके अलावा जो है मोहरे वगैरह भी होती थी, फिगर्स ऑफ सील्स, सील्स तो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं ना, मोहरे जो ठप्पे मारते थे तो उन पे भी हमको इनके सबूत मिले हैं। Traces of smoke has also been found on this idols. या क्या मजाक हो रहा है, इस टाइम के लोग जो है धुआं का भी इस्तेमाल करते थे, क्या पता नशा वशा करते हो क्या सीन है जो भी है। तो इन जो है पुतलों पे <clears throat> मूर्तियों में जो है हमको धुएं के निशान भी मिले, तो ये इससे भी हम मानते हैं कि आग जलाते होंगे या फिर कुछ और भी करते थे, पता नहीं, बट जो भी है हमको धुएं के सबूत भी मिले थे। People of this civilization also used to worship Pashupati Shiva, यानी कि ये लोग जो है पशुपति शिव की पूजा भी करते थे। पशुपति शिव को भगवान शिव जो है ऐसा सही माना जाता है। A seal obtained from Mohenjodaro depict a three headed man. एक सील हमको मिली है जो कि कहाँ से मिली है, मोहनजोदारो से मिली है, और उसके अंदर क्या है, थ्री हेडेड मैन है, तीन सिर है एक आदमी के, विद द हॉर्न्स। ये जो है पूछ सकते हैं आपसे कि जो मोहनजोदारो से जो है पशुपति शिवा की मूर्ति मिली है उसके बारे में डिस्क्राइब कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, थ्री मार्क्स तक में ये आ सकता है, ये पूरा पैसेज आपको याद करना पड़ेगा उसके लिए।
बट हाँ पूछ सकते हैं, बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है इस चीज़ की भी। देखो यहाँ पे बता क्या रखा है, a seal obtained from Mohenjodaro depict a three headed man, तीन सिर थे उस बंदे के, with the horns sitting in yoga posture, yoga posture में, योगा का आसन में बैठा हुआ था और उसके सींग भी थे, ऑन आ थ्रोन। और उसके अलावा जो है यहाँ पे बैठे हुए हमको यहाँ पे दिखाया जाता है पूरा जो है ऐसे पुरुष जो है कोई बैठा हुआ है जिसकी तीन मुंडिया, भाई अजीब सा लगेगा आपको भी, है ना। तो elephants and the tigers are shown on the right, उसके राइट साइड में जो है ऐसी मूर्ति है ना, जैसे यहाँ पे ये बैठा हुआ है, ठीक है, ये बैठा हुआ हमारा, और ये ऐसी योगासन में, योगासन होता है ऐसे वो पोलथी मार के बैठते हैं जो भी है। तो उसके राइट साइड में जो है हमको राइट साइड किधर है भाई हमारी, इधर वाली होगी, तो उसमें जो है राइट साइड में राइनोसोर्स एंड बुफेलोस दिखाई गई हैं, मतलब ये जानवर बुफेलो भैंस होती है और राइनोसोर्स तो राइनोसोर ही होते हैं। Two deers were so are also standing under the throne, नीचे जो है यहाँ पे दो हिरण भी दिखा रखी है। This idol is believed to be idol of Pashupati Shiva, और माना जाता है कि ये जो पशुपति शिव की मूर्ति है, भगवान शिव की मूर्ति है, Shivling also worshipped by the people of this civilization, और उस टाइम के लोग जो है शिवलिंग की पूजा भी करते हैं, भगवान शिव, मतलब इसीलिए हम मानते हैं कि ये मूर्ति भगवान शिव की हो सकती है, ठीक है ना, क्योंकि शिवलिंग की पूजा भी के सबूत भी मिले, शिवलिंग भी मिले हमें कई जगह पे। The people of this civilization mainly worshipped one horned animal, एक सींग वाले जानवर की पूजा करते थे, बुल, स्नेक, पीपल, इन लोगों, इन चीज़ों की भी ये लोग पूजा करते थे, जैसे आजकल हम हिंदू धर्म में करते हैं ना, वैसा सही सीन था। Yoga must have also been important in this civilization, और शायद योगा भी बहुत महत्वपूर्ण रहा होगा इस सिविलाइजेशन में। One seal from Mohenjodaro shows the figure of a man in Padmasana, एक हमको सील मिली है जिसपे पद्मासन का पोस्चर बना हुआ है। पद्मासन अब मेरे को ध्यान नहीं है भाई कौन सा पोस्चर था, जो भी है गूगल पे सर्च मार लेना पद्मासन, ये योगा की एक फॉर्म होती है, तो उसमें मिला है। अब छाप नहीं सकता मैं उस चीज़ को, थोड़ा अजीब सा बन जाएगा फिर। Another seal shown the yoga man half open eye centred on the tip of the nostrils, और एक और इसके अलावा जो है हमको यहीं पे सेम जो है एक पुरुष की जो है आधी खुली हुई आंखें की जो है आंखों के जो है सेंटर में वो फोकस कर रहा है, ऐसा फोकस्ड मतलब बोल सकते हो योगा का ही एक पोस्चर है, तो वो भी हमको देखने को मिला है। In the civilization the swastika symbol is also found on the seals, उसके अलावा हमको स्वास्तिक सिंबल, ये वाला सिंबल होता है ना, यूज करते हैं घर में जो है भगवान की पूजा करते हैं जब लगाते हैं, तो ये वाला सिंबल भी हमको इन सील्स के ऊपर देखने को मिला है। मतलब यार नेक्स्ट लेवल बिल्कुल लीजेंडरी है ना। There were three methods of funeral in this civilization. अब हम बात करेंगे जो लोग मर गए, अभी तक हमने जाना है ये लोग जिंदा थे, इतनी बढ़िया सिविलाइजेशन भाई, पक्के घर, मस्त घर, सब कुछ बढ़िया था, नेक्स्ट लेवल चीज़ें थी। लेकिन अगर वो कोई बंदा मर जाता है तो उसके साथ क्या होता था? क्या उसको ऐसे साइड में नदी थी, नदी में फेंक दो और निकल जा भाई तू तैरता हुआ कहीं समंदर में, ऐसा होता था या कुछ और करते थे? देखते हैं। यहाँ पे जो है फ्यूनरल को लेके तीन स्टेप्स यहाँ पे बता रखे हैं, थ्री मेथड्स बता रखे हैं, कंप्लीट ब्यूरियल, पार्शियल ब्यूरियल और क्रीमेटेशन। यानी कि एक होता था कंप्लीट ब्यूरियल, पूरा उसको जला दिया जाता था। उसके अलावा पार्शियल ब्यूरियल, उसको आधा जला दिया जाता था। और क्रीमेटेशन, उसको दाह संस्कार, ये भी सेम सा ही था। तो इस तरीके से जो हम बता सकते हैं। The tomb areas were outside the city, जो कब्रें थी वो शहर से बाहर बनाई जाती थी। The head of the dead bodies were towards the north and feet were towards the south, मतलब कि कुछ को दफनाते थे, कुछ को जला देते थे, जो भी उनका सीन चलता था। लेकिन हमको एक अजीब सी बात मिली, इन लोगों ने जितनी भी डेड बॉडीज को दफनाया हुआ था, इनका जो है towards the bodies were towards the north and feet were towards the south, यानी कि जो बॉडी थी अगर हम देखें डायरेक्शन के हिसाब से तो यहाँ पे उसकी खोपड़ी और यहाँ पे उसके पैर, तो ऐसे उसको दफनाते थे, पता नहीं क्यों। उसके साथ में उसको पोटरी, ज्वेलरी, टूल्स भी were kept with the skeleton, और उसके साथ में जो है ये घड़े वगैरह, ज्वेलरी वगैरह भी रखे होते थे। और बाद में अभी खोजे गए तो यार बहुत सारे लोग अमीर भी बन गए होंगे, क्या पता खोज के। चलो अब हम लास्ट पॉइंट आ चुका है हमारे पास में, और ये हम जानेंगे ये क्या है। ये बहुत आसान सा है, reasons for the decline of Saraswati Indus civilization, यानी कि इतनी बढ़िया सभ्यता, इतने अमीर लोग, जैसे आजकल की सभ्यता है ना वैसी सी फील आ गई होगी आपको कि भाई सब जो चीज़ें हमारे पास थी ऑलमोस्ट वैसी से ये भी काम कर रहे थे। लेकिन ऐसा क्या हो गया कि ये सिविलाइजेशन गायब ही हो गई, मतलब ये एक्सटिंक्ट हो गई, खत्म हो गई ये सिविलाइजेशन, गायब, खत्म, डेड। तो इसके कारण क्या थे वो हम जानते हैं। Note one, but many reasons must have been responsible for the decline of this civilization. एक कारण हम नहीं कह सकते, बहुत सारे कारण हो सकते हैं। So far no concrete evidence have been found, मतलब कि कोई पक्का सबूत हमको नहीं मिला इस चीज़ को लेके, which would show how this civilization collapse, कि ये सभ्यता कैसे खत्म हो गई। Some of the major reasons for the downfall are written below. हम तुक्का मारेंगे बैठ के, चलो तुम भी तुक्का मारो, मैं भी तुक्का मारता हूँ, चलो भाई हो जाओ शुरू। पहला है एडमिनिस्ट्रेटिव लैक्सिटी, यानी कि प्रशासनिक शिथिलता। Due to the limited size of the settlement and due to lack of cleanliness this civilization came to an end. यानी कि ये लोगों ने जो है सड़कों पे, हमने पढ़ा ना, साफ सफाई बढ़िया रखते थे, तो धीरे धीरे पापड़वा जो पब्लिक है वो बढ़ती चली गई और फिर हो गया भाई जो होना था, है ना, मर गए वो लोग, बीमारी मतलब सफाई नहीं कर पाए ढंग से और ऐसे ख़त्म हो गए भाई। अजीब सा लॉजिक है, बट क्या ही बोले, बुक में लिख रखा था। क्लाइमेट चेंज हुआ क्या, due to less rainfall, due to drying up of water Saraswati river they decline, यानी कि पानी ही नहीं मिला उन बेचारों को, बारिश होनी बंद हो गई, समय के साथ पानी सूखता चला गया, तो उसकी वजह से क्लाइमेट चेंज कहते हैं जिसको बेसिकली हम, तो उसकी वजह से ये लोग ख़त्म, या तो छोड़ के भाग गए वहाँ से कहीं और, या फिर मर गए होंगे। फ्लड, या फिर भगवान ने कुछ ज़्यादा ही बारिश कर दी, खुश हो गया। The evidence of the flood has been found in the excavation of the Mohenjodaro, Chanhudaro, Lothal and Bhagtrao. तो ये जो कुछ लोकेशंस है यहाँ पे हमको बाढ़ के सबूत भी मिले हैं फ्लड के, तो this can also be the reasons for the downfall. ये भी कुछ कारण हो सकते हैं डाउनफॉल के कि उसकी वजह से जो है ये लोग खत्म हो गए हो। डाउनफॉल होता पता नहीं, यानी कि बर्बाद हो गए हो, तो ये भी कुछ कारण हो सकता है कि बाढ़ भी आ गई, क्या पता बाढ़ बह के ले गई सब कुछ।
Stagnation in the foreign trade. Due to the decrease in the foreign trade of this civilization, the economic structure become weak. यानी कि इनका जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार था, दूसरी सिविलाइजेशन से ये ट्रेड करा करते थे, तो हो सकता है कि उन्होंने ट्रेड करना बंद कर दिया और जिसकी वजह से इनकी इकोनॉमी कमज़ोर हो गई हो। Due to which the demand for local production instead of valuable goods increase and the standard of living of the people fell drastically. और जिसकी वजह से महंगाई आ गई, जैसे कि कुछ देशों में अभी चल रही है ना, तो वैसे महंगाई आ गई और उसकी वजह से भी लोग मर गए। हो सकता है भाई, कुछ भी हो सकता है, हमें क्या पता, तुक्का मारना बैठ के। एपिडेमिक, ये जो है ज़्यादा सबूत मिलते हैं, मतलब कि आपने अजीब से लग रहे होंगे, मतलब कि यार ऐसे कैसे हो सकता है कि भूखमरी की वजह से लोग ही खत्म हो गए, पूरी सभ्यता खत्म हो गई बेसिकली। अजीब लगेगा ना, बाढ़ आ गई यार, उनको उन्होंने टीलों पे घर बना रखे थे, उसके बाद भी बाढ़ में मर गए, अजीब लगेगा। क्लाइमेट चेंज हो गया, चलो इसको मान सकते हैं, हो भी सकता है। एडमिनिस्ट्रेटिव लैक्सिटी, यार मतलब कि साफ़ सफाई नहीं हो पाई, इतना बढ़िया शहर जिसमें साफ़ सफाई का पूछो ही मत क्या लेवल था, और वहाँ पे साफ़ सफाई नहीं हो पाई, तो थोड़ा अजीब लगता है। बट ये वाला रीजन बहुत सॉलिड रीजन है भाई, मतलब नेक्स्ट लेवल। एपिडेमिक यानी कि एक महामारी फैल गई वहाँ पे। A study of the 42 human skeletons recovered from the Mohenjodaro revealed that 41 of them died of malaria. भाई एक महामारी जिसको हम मलेरिया कहते हैं, आजकल तो कॉमन लगती है, बट उस समय ये महामारी हुआ करती होगी, क्योंकि हमें जो सबूत मिले जिसमें हमें हमने 42 स्केलेटन्स को स्कैन वैन जो भी करते हैं, हम एक्सपेरिमेंट करा उसके ऊपर, और पता चला कि उनमें से 41 की डेथ जो है मलेरिया से हुई है। This could also be the reason of for the decline of this civilization. ये भी एक कारण हो सकता है कि ये सभ्यता खत्म हो गई है, ठीक है ना, तो ये भी कारण हो सकता है। ये जो है ना आपको चैप्टर का चैप्टर खत्म हो चुका है, बिल्कुल डिटेल में नहीं है, मैं ये नहीं कहता कि भाई पूरा जो है अगर आपकी बुक आती है बिल्कुल 100% डिट्टो डिट्टो आपको मिलेगा, बट हाँ इस चैप्टर से आपको ऑलमोस्ट जो है 99% आप कर सकते हो। जो उसके अलावा जो है ना मैं बता देता हूँ आपको करना क्या है। आपको जो है टेक्सचुअल क्वेश्चंस मैं प्रोवाइड कराऊंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एमसीक्यू, वो चीज़ें भी पढ़ लेना साथ के साथ में, क्योंकि अगर कुछ पॉइंट्स यहाँ से छूटे होंगे छोटे मोटे बिल्कुल एक एक नंबर वाले, तो वो वहाँ पर आपको मिल जाएंगे आराम से, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लाइक आपसे पूछे कि भाई हरियाणा में कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट पड़ती है, या वो चीज़ें अलग अलग पूछ लेते हैं। कुछ एक चैप्टर्स में पूछा गया है, टेक्सचुअल क्वेश्चन में भी ऐसी चीज़ें पूछ ली है कई बार इन्होंने, जो एग्जाम मतलब चैप्टर में ही नहीं मिली, बहुत मुश्किल से मिली थी या नहीं भी मिली कुछ जगह, तो, तो ऐसे भी सीन हुए हैं। सो, यहाँ पे आपको करना क्या है, बस आपको जो है सारी चीज़ें जो जो मैं प्रोवाइड करा रहा हूँ उनको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है, समझ लेना है बेसिकली कंसेप्ट को। और जिस जिसको ये वीडियो अच्छी लगी है लाइक कर देना। अब इस पे जब 20-30 लाइक कर दोगे ना तुम, तो तब नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे, देखते हैं यार। 20-30 लाइक तो कोई बड़ी बात नहीं है, आप आराम से कर लोगे ना। 20-30 मैं इसीलिए बोल रहा हूँ कि जो जिस जिसने वीडियो देखी होगी ना लास्ट तक सिर्फ वही करेगा, है ना। तो बताना किस किसने वीडियो देखी है, ठीक है ना। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, मैं कवर करने वाला हूँ क्लास वन से ट्वेल्थ तक, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में कराएंगे सारी सब्जेक्ट Haryana Board के यार। अब टाइम लगता है लेकिन लगे पड़े हैं एम बी मिशन पे, अपने काम कर रहे हैं बिल्कुल से। साथ में रिटर्न में भी देना पड़ता है ना, तो थोड़ी दिक्कत होती है लिखने में, बट आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड कराएंगे हम टाइम से, बाद में कराते रहे कोई फ़र्क नहीं है। बट हाँ कोशिश रहती है कि आपको टाइम से मिले, और साथ में जो है एग्जाम अब आपका फाइनल एग्जाम आएगा तो उस टाइम पे आपको सभी ऑलमोस्ट सभी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन Haryana Board के प्रोवाइड कराने वाले हैं। तो साथ में क्वेश्चन पेपर सॉल्यूशंस और भी बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। सो सब्सक्राइब कर लेना है, सब्सक्राइब नहीं करते तुम बिल्कुल भी, आते हो वीडियो देखते हो चले जाते हो, सब्सक्राइब कर लिया करो, सब्सक्राइब करो, घंटी वंटी दबा लो ताकि अपडेट दो काम का हो तो आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए। चलो मिलते हैं नए वीडियो में, बाय बाय।